हेलो बच्चों, आज हम अपनी संस्कृत का अगला पाठ पाठ सात शुरू करने जा रहे हैं, जिसे संस्कृत में क्या कहते हैं? सप्तमः पाठ। क्या कहते हैं? सप्तमः पाठ। यह पाठ विद्यालय के बारे में है। आपने हिंदी में मेरा विद्यालय निबंध याद किया होगा, फिर इंग्लिश में my school भी याद किया होगा, लेकिन आज आपको संस्कृत में मेरे विद्यालय यानी मम विद्यालय के बारे में पढ़ने को मिलेगा। संस्कृत में जिन शब्दों को आप हिंदी और इंग्लिश में अच्छे से परिचित हैं, संस्कृत में उन्हीं शब्दों को क्या कहा जाता है, हम इसके बारे में पढ़ेंगे और इसे आपको याद भी करना है। तो चलिए अपनी अपनी पुस्तक का पेज नंबर 161 निकालिए।
Saptmah Paath. बच्चों, ये पाठ हमारा फर्स्ट सेम का आखिरी पाठ है। सप्तमः पाठ यानी पाठ सात। मम विद्यालय, मेरा विद्यालय। मेरा विद्यालय आपने हिंदी में भी निबंध याद किया होगा बचपन में, और इंग्लिश में my school भी याद किया होगा। तो जो हम हिंदी में और इंग्लिश में अपने स्कूल के, अपने विद्यालय के बारे में जो सेंटेंसेस लिखते हैं, वही हमें यहाँ संस्कृत में पढ़ना है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तव विद्यालयः कुत्र अस्ति। अब यहाँ पर सेंटेंसेस थोड़ी बड़ी है और ट्वेंटी तक के नंबर्स की काउंटिंग भी यहाँ पर आपको पढ़ना मिलेगी। तव यानी तुम्हारा, विद्यालय यानी स्कूल, कुत्र यानी कहाँ, अस्ति यानी है। तुम्हारा विद्यालय कहाँ है? एक बालिका दूसरी बालिका से पूछ रही है कि तुम्हारा विद्यालय कहाँ है। अयम मम विद्यालयः अस्ति, यह मेरा विद्यालय है। अयम यानी यह, मम मेरा, विद्यालय यानी स्कूल, अस्ति यानी है, यह मेरा विद्यालय है। जो ये स्कूल की बिल्डिंग दिख रही है यही मेरा विद्यालय है। अब ये दोनों ही एक ही स्कूल की है, तो बाद में ये कहती है अहम विद्यालयम गच्छामि। अहम यानी हम, अहम विद्यालयम गच्छामि, हम विद्यालय जाते हैं। अगला है अत्र एकादश शिक्षिकाः नव शिक्षकाः च सन्ति। अत्र यहाँ एकादश ग्यारह शिक्षिकाः यानी लेडी टीचर्स अध्यापिकाएं, नव यानी नौ, शिक्षकाः यानी जेंट्स टीचर अध्यापक च सन्ति। अब यहाँ देखिए कि जब भी आपको संस्कृत में दो या तीन या चार शब्द एक के बाद एक आते हैं उसके बाद च लिखा हुआ मिलेगा। जब हम हिंदी में लिखते हैं तो हम कैसे लिखते हैं कि हमारे विद्यालय में ग्यारह अध्यापिकाएं और नौ अध्यापक है। लेकिन हम जब संस्कृत लिखते हैं तो हम ऐसे लिखते हैं कि हमारे विद्यालय में एकादश शिक्षिका है और नव शिक्षिका च संति। ये च का मतलब होता है और, लेकिन संस्कृत में ये शब्द पूरे बात खत्म होने के बाद च लगाया जाता है, यानी और शब्द बीच में नहीं आता है। उम्मीद है आपको समझ आ रहा होगा। अत्र यहाँ एकादश ग्यारह शिक्षिकाः यानी अध्यापिका, नव यानी नौ, शिक्षकाः यानी अध्यापक, च संति यहाँ पर ग्यारह अध्यापिकाएं और जब हम हिंदी अनुवाद करेंगे तो इस च को कहाँ बोलेंगे? बीच में, और नौ अध्यापक हैं। अगला देखिए, वयम संस्कृतम अंग्रेजीम च पठामः। अब क्या कर रहे हैं ये? हम लोग, वयम यानी हम लोग, हम सब संस्कृत अंग्रेजी पढ़ते हैं, पठामः यानी पढ़ते हैं। अब यहाँ पर भी च बाद में आया है, संस्कृत है, अंग्रेजी है और फिर च है। अब हम जब हिंदी बोलते हैं तो हम क्या बोलते हैं? संस्कृत और अंग्रेजी, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा है? संस्कृतम अंग्रेजीम च पठामः, च बीच में नहीं है। और जब हम अनुवाद करते हैं तो इस च का मतलब हमें बीच में लिखना है। वयम संस्कृतम अंग्रेजीम च पठामः, हम लोग संस्कृत और अंग्रेजी पढ़ते हैं। अगली पंक्ति में देखिए, छात्राः मातृभाषाम अपि पठन्ति। छात्र लोग मातृभाषाम यानी मातृभाषा, अपि यानी भी, पठन्ति यानी पढ़ते हैं। मतलब यहाँ पर जो विद्यालय है इस विद्यालय में सारे बच्चे मातृभाषा में भी पढ़ते हैं, मातृभाषा भी पढ़ते हैं। अत्र द्वादश कक्षाः सन्ति। यहाँ पर कितनी कक्षाएं हैं? यहाँ पर अत्र यानी यहाँ, द्वादश यानी बारह, कक्षाः सन्ति यहाँ पर बारह कक्षाएं हैं।
कक्षा कमरे भी हो सकता है और कक्षाएं यानी कितनी क्लासेस हैं, पहली से लेकर बारहवीं तक की कक्षाएं हैं। पंचदश यानी पचास, कर्मकराः यानी कर्मचारी, च और कार्यरताः कार्य करते हैं, संति हैं। अब पूरी लाइन का अर्थ क्या है कि यहाँ पर बारह कमरे हैं या बारह कक्षाएं हैं और पचास कर्मचारी कार्य करते हैं। ये च कहाँ आना चाहिए? जब आप अनुवाद करें तो यहाँ आना चाहिए कि बारह कक्षा हैं और पचास कर्मचारी हैं जो कि यहाँ कार्य कर रहे हैं। उम्मीद है आपको समझ आ रहा होगा। अगला है अत्र एकम उपवनम अपि अस्ति। अत्र यहाँ, एकम एक, उपवनम बगीचा, अपि यानी भी, अस्ति यानी है, यहाँ पर एक बगीचा भी है। हमारे स्कूल में भी एक बगीचा है जो कि नर्सरी से केजी तक के बच्चों के लिए होता है। आपको याद आ रहा है स्कूल? ऐसा बगीचा इसके विद्यालय में भी है। अब यहाँ लिखा है तत्र षट वृक्षाः, यानी वहां पर छह बड़े पेड़ है। वृक्ष किसको बोलते हैं? जो पेड़ बड़े होते हैं, जो पेड़ होते हैं बड़े बड़े होते हैं वो पेड़ कहलाते हैं, और जो छोटे होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? पौधे कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छह, यानी ये छह बड़े बड़े वृक्ष भी हैं। हमारे विद्यालय में तो कई सारे बड़े वृक्ष हैं। अब यहाँ देखिए आगे क्या लिखा है, अष्टादश यानी अठारह, पुष्प गुल्माहा च संति। अब छह बड़े वृक्ष हैं और अठारह फूलों के पौधे हैं। पुष्प यानी फूल, गुलमाहा यानी पौधे, अठारह तरह के फूलों के पौधे भी है। च यानी और, संति, च यहाँ लगेगा जब हम संस्कृत का से हिंदी में अनुवाद करेंगे कि वहां पर छह बड़े वृक्ष और अठारह फूलों के पौधे भी हैं। उम्मीद है आपको ये मम विद्यालय समझ में भी आया होगा, और यदि ये संस्कृत में लाइनें आती है तो आप इन्हें आसानी से हिंदी में लिख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसके बाद प्रश्न पत्र की आपको खुद से अभ्यास करके देखना है और बाद में अपनी आंसर की से मैच करना है। अच्छे से तैयारी करिए। यदि आपको कोई डाउट है तो आप मैसेज कर सकते हैं।